हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम चौथी क्लास इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का सेकेंड चैप्टर करेंगे, जिसका नाम है the inter relationship between living things. लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस मिले। और इससे पहले मैंने फर्स्ट चैप्टर करा चुका हूँ, अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लो, ठीक है। तो अभी देखते हैं the inter relationship between living things, मतलब इंटर रिलेशनशिप मतलब एक दूसरे से जो जुड़े रहते हैं, जैसे कि LIVING THINGS कैसे आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वो ये चैप्टर में बताया है। अ रिडल टू सॉल्व मतलब एक पहेली जिसे हमें सॉल्व करना है। An age old tree with a thick strong trunk gives deep dark shade from the scorching sun. मतलब ये ओल्ड मतलब होता है बूढ़ा, इसका मतलब एक बूढ़ा पुराना पेड़ जिसका ट्रंक मतलब तना है, देखो इसको ट्रंक बोलते हैं, तना है ना, जिसके पास बहुत ही मोटा तना है, तो वो बहुत ही छांव, बहुत ज्यादा छांव देता है। किससे? सॉचिंग सन मतलब एकदम नहीं धूप रहते रहती है जो झुलसा देने वाली रहती है, नहीं बोलते हैं कि बहुत तेज धूप है झुलसा देने वाली, उससे वो दे, छांव देता है ताकि उससे बच सके। देखो यहाँ पे पिक्चर में दिखाया है, देखो कुछ दो आदमी लोग हैं, एक बच्ची है एक औरत है, ये लोग छांव में है ये धूप से बचने के लिए। Like an old man's beard with many strands, it has ropes for swinging from every branch. Swinging मतलब झूल, ये स्विंगिंग मतलब झूलने को स्विंगिंग बोलते हैं। और ओल्ड मैन्स बियर्ड, बियर्ड मतलब होता है दाढ़ी, तो जैसे एक बूढ़े आदमी की दाढ़ी की तरह भी जैसे दाढ़ी रहती है उसी तरह इस पे भी रस्सी रहती है एक डाल से दूसरी डाल पे झूलने के लिए। ब्रांच मतलब डाल होता है, ठीक है। तो इसमें देखो ये जो है ना, इसको ऐसे रस्सी बोला है, एक एग्जाम्पल दिया है बूढ़े आदमी की दाढ़ी की तरह इस पे ये होता है एक डाल से दूसरे डाल पे झूलने के लिए। Which is this tree in the picture, ये कौन सा पेड़ है पिक्चर में? ये है बनियन ट्री, ठीक है। अभी देखते हैं आगे। कैन यू टेल, क्या आप बता सकते हो? Plants in our surrounding are useful to us in different ways. Surrounding मतलब जो हमारे आजू बाजू रहता है, तो क्या बोला है कि जो हमारे आजू बाजू पेड़ है वो हमारे लिए बहुत ही काम के काम आते हैं हमारे बहुत अलग अलग तरीके से। The names of some plants are given below, मतलब कुछ प्लांट्स के नाम नीचे दिए हुए हैं, बिलो मतलब नीचे। For what purpose do we use their leaves, purpose मतलब काम को बोलते हैं, मतलब हम किस काम के लिए उनकी लीव्स मतलब पत्तियां, उनकी पत्तियां हम किस काम के लिए यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, वो हमें बताना है। देखो ये सब है नाम। तो देखिए पहला क्या है, बेट, बेटल वाइन। तो बेटल वाइन है ना, इसकी पत्ती में, दवा बनाने में यूज होती है। और आपने देखा होगा ना पान, पान जो खाते हैं आपकी दादी या दादा कोई खाता होगा तो आपने देखा होगा वो पान की पत्ती रहती है ना, वो ये बेटल वाइन की रहती है।
Flame of the forest Palus, तो ये फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट जो पालस है ये किसमें यूज होती है? ये भी मेडिसिन में यूज होती है, या तो जिसको डायरिया ये सब हो गया है तो उसके भी ट्रीटमेंट के लिए यूज होती है, मतलब ये दवा के लिए यूज है। फेनुग्रीक, फेनुग्रीक कैसे, देखो खाने में तड़के के लिए आपकी मम्मी यूज करते होंगे दाल में, तो ये मेथी जो है वो इसमें यूज होती है और इसको कहीं कहीं दवा में भी यूज करते हैं। अब ये क्या है, वसाका एडल्सा, ये किसके लिए यूज होती है? ये ना कफ वफ किसी को हो जाता है तो इसको, इसका काढ़ा बना के ऐसा कुछ पियेंगे तो उससे वो अच्छा होता है। करी लीफ प्लांट, ये भी, ये किसमें, ये भी दवा बनाने के लिए यूज होती है, या तो अगर किसी को जल गया या कट गया उस पर रखेंगे ना तो वो ये जल्दी से अच्छा कर देता है। अभी आगे क्या है, the needs of living things are met in their environment. मतलब जो नीड मतलब होता है जो जरूरत, मतलब जो LIVING THINGS जो भी जिंदा चीजें हैं उनकी जरूरत उनके आजू बाजू जहां पे रहते हैं वहां पे मिलती है। We have many needs like food, water, air, clothes and shelter. देखो हमें ये पता है फूड मतलब खाना, वाटर मतलब पानी, एयर मतलब हवा, क्लॉथ मतलब कपड़े, शेल्टर मतलब घर जहाँ पे हम रहते हैं, घर को बोलते हैं। तो हमारी बहुत सारी ज़रूरतें हैं जैसे खाना, पानी, हवा, कपड़ा और मकान। All these needs are met in our surroundings. मतलब ये सब ज़रूरतें हमें मेट मतलब मिलती है, ये सब ज़रूरतें हमें मिलती है हमारे आजू बाजू में, सराउंडिंग मतलब आजू बाजू। देखो यहाँ पे दिखाया हुआ है, देखो ये खाना है, यहाँ पे पानी है, ये मकान है, कपड़ा है, सब दिखाया है। In fact food, water and air are the needs of all living things. मतलब यहाँ पे क्या बोला है कि खाना, पानी और हवा, ये हर जो भी चीज जिंदा है उसको चाहिए, खाली इंसान को नहीं, जानवर को भी चाहिए। क्या जानवर बिना खाना पानी या हवा के रह सकते हैं? नहीं, उनको भी चाहिए। They are all fulfilled in the environment. मतलब फुलफिल्ड मतलब जो जरूरत पूरी होती है, तो ये सब जरूरत उनके आजू बाजू से ही पूरी होती है। But there are difference in the needs of each kind of living things. Difference मतलब जो फर्क रहता है कि, अ, जो सब जरूरत है ना वो जो जैसे इंसान की अलग है, जानवर की अलग है, तो अलग अलग रहती है। अब जैसे हमारी जरूरत है कपड़ा, क्या जान-, जानवर को भी कपड़ा चाहिए? नहीं, वो लोग कपड़े के बिना रह सकते हैं, उनको खाना लेकिन जरूरी चाहिए। For example the water that mouse drinks in an entire day, मतलब माउस मतलब चूहा होता है, ड्रिंक मतलब पीना, इंटायर डे मतलब पूरा दिन। जैसे कि एक चूहा जो पूरे दिन में जो पानी वो पीता है would not be enough for an elephant even at one time. मतलब एक हाथी, एलिफेंट मतलब हाथी, इनफ मतलब, अ, जैसे कि काफी नहीं रहेगा, तो वो एक हाथी के लिए एक टाइम भी वो पानी काफी नहीं रहेगा। अब देखो हाथी कितना पानी पीता है, उसके लिए एक टाइम भी उतना पानी काफी नहीं रहेगा, उसे बहुत ज्यादा चाहिए पानी, क्योंकि वो बहुत बड़ा जानवर रहता है ना। अभी आगे देखते हैं, अभी यहाँ पे क्या दिया हुआ है? थिंक अबाउट इट मतलब इसके बारे में सोचो। Butterflies feed on the nectar of a flower. Butterflies मतलब तितली, फीड मतलब वो जो खाते हैं, जो भी ये नेक्टर है ना, ये जो रस रहता है, जो फूल का रस नहीं नहीं रहता है, वो बटरफ्लाइज चूसते हैं ये फूल पे जाके। Can a frog do the same? क्या एक फ्रॉग मतलब मेंढक होता है, क्या मेंढक वही कर सकता है? नहीं, मेंढक कैसे कर सकता है? मेंढक तो कीड़े खाता है। A sheep eats the leaves of a shrubs. Shrub एक छोटा सा पेड़ रहता है, तो कैसे एक शीप जो रहती है वो क्या खाती है? ये ये पेड़ के पत्तियां खाती है। Can a tiger do the same? Tiger आपको मालूम है, टाइगर क्या टाइगर क्या खा सकता है पत्ती? नहीं, टाइगर को गोश्त चाहिए, मीट चाहिए रहता है, वो पत्ती नहीं खाता है। वो कार्निवोरस एनिमल है ना, तो वो कैसे गोश्त खाएगा, कैसे पत्ती खाएगा? वो गोश्त सिर्फ खाएगा ना। A fish can breathe in water. Breathe मतलब सांस लेना, फिश मतलब मच्छी, मछली। तो एक मछली पानी में सांस लेती है, but can a pigeon do that? क्या एक पिजन मतलब कबूतर, क्या कबूतर वो कर सकती है? नहीं, कबूतर कैसे पानी में सांस ले सकती है? नहीं ले सकती है। Bulrushes grow in water. ये बलरशेस है ना, एक पानी में एक पेड़ रहता है छोटा सा, पानी के ऊपर अंदर रहता है, तो वो पानी के अंदर उगता है, ठीक है। कहना lemon tree do so. Lemon tree मतलब जो लेमू का पेड़ नहीं रहता उसे बोलते हैं। क्या लेमू का जो पेड़ रहता है, नींबू का, नींबू का पेड़ क्या उग सकता है पानी के अंदर? नहीं, वो नहीं उग सकता है क्योंकि वो पानी के ऊपर उगता है। कैन यू टेल, क्या आप बता सकते हो इसका मतलब? If fish leave the water will they be able to live on land? अगर फिश लीव मतलब छोड़ना, अगर वो पानी को छोड़ दी, will they able to live मतलब क्या वो लैंड मतलब जमीन, क्या वो जमीन पे रह पाएगी? बताओ। सही बोले आप, नहीं रह सकती है। क्यों? क्योंकि फिश पानी के अंदर सांस लेती है, पानी के अंदर वो सांस नहीं ले सकती है, पानी के बाहर वो मर जाएगी। अभी क्या है, ट्राई दिस. यहाँ पे देखो आपको कुछ करना है, यहाँ पे दो पिक्चर्स में कुछ दिया हुआ है जो आपको अगर आप कर सको तो इसको परफॉर्म करना। टेक टू स्मॉल बॉक्सेस, मतलब आपको दो छोटे बॉक्स लेने, जैसे पिक्चर में देखो दिखाया है। Label them box one and box two, मतलब आपको उसको वन और टू ऐसे नाम देना है बॉक्स पे। Fill them three quarters with soil. Soil मतलब मट्टी, मतलब आपको एक तिहाई उसका मट्टी से भरना है दोनों का। देखो यहाँ पे भरा हुआ है। Make the soil moist enough to sow seeds. Moist मतलब वेट, मतलब गीला करना, वेट। तो ये जो मट्टी है उसको गीला करो ताकि वो बीज बोने के लिए हो जाए। सो मतलब बीज बोना, ये जो बीज है ना देखो ये बीज, बीज बोने के लिए। सो टू स्प्राउटेड माउथ मटकी सीड्स इन ईच बॉक्स, मतलब ये जो नहीं अंकुरी रहती है, अंकुरी वाला बीज, वो बोल रहे हैं ये दोनों आप इसमें डाल दो, इसको बो दो। ये अगर अंकुरी वाला जो बीज रहता है आपको नहीं मालूम है ना, तो आप अपने मम्मी डैडी से पूछो, आपको दिखाएंगे।
Give two spoons of water to the soil of box one, मतलब स्पून्स मतलब चम्मच, तो इसमें क्या होता है कि दो चम्मच पानी ये पहले बॉक्स को दो, ये वाले को। ओनली वंस एवरी डे, मतलब हर रोज ये बॉक्स को दो चम्मच पानी दो। Give four spoons of water to the other box four times a day, मतलब ये जो सेकेंड वाला बॉक्स है इसमें आपको चार चम्मच पानी देना है दिन भर में चार बार, ठीक है। इसमें आपको एक बार दो चम्मच पानी देना है, इसमें चार चम्मच पानी दिन में चार बार देना है। Do this for six days, मतलब ये आपको छह दिन करना है। What will you see, मतलब क्या आप देखोगे? The plants in box one are growing well, जो ये बॉक्स वन में है इसमें जो पेड़ रहेगा, छोटा पौधा, वो अच्छे से बढ़ेगा। But the plants in the box two have begun to rot, rot मतलब सड़ना, लेकिन जो बॉक्स टू में इसमें जो रहेगा जो पौधा वो सड़ना शुरू हो जाएगा। देखो यहाँ पे ये सड़ रहा है, ये देखो अच्छे से ब-, बड़ा हो रहा है। Why does this tell us, what does this tell us, मतलब इससे हमें क्या मालूम पड़ता है? Plants that are not aquatic plants, aquatic plant क्या रहता है? जो पानी में उगते हैं, जो मतलब इसका मतलब जो पानी में पौधा नहीं उगता है, can not grow in marshy areas, मतलब जो पानी में उगने वाला पौधा नहीं है वो गीली जगह, प-, बहुत ज्यादा पानी वाली जगह पे नहीं उग सकता है। मार्शी मतलब जो दलदल वाली जगह रहती है। If they get more water they need they, uh, they rot, मतलब अगर इन्हें जितना पानी चाहिए उससे बहुत ज्यादा पानी मिलेगा तो ये वो सड़ जाएँगे। देखो यहाँ पे फोटो में दिखाया है सड़ गया ये, ये देखो ये वाला एकदम अच्छे से बड़ा है। Any type of living things will be found only where it, where all its needs are fulfilled. इसका मतलब है कि कोई भी, कोई भी जो जिंदा चीज़ है जैसे इंसान या जानवर, वो कहाँ पाया जाएगा? जहाँ पे उसकी ज़रूरत पूरी हो आजू बाजू। जैसे देखो अभी मच्छी कैसा है वो पानी में ही रहेगी, पानी में उसकी ज़रूरत पूरी होती है। और टाइगर कैसे जंगल में रहेगा, जंगल में ज़रूरत उसकी पूरी होती है। सिटी में तो रह नहीं सकता टाइगर, शहर में, शहर में तो उसको मिलेगा ही नहीं कुछ खाने के लिए। अभी देखते हैं आगे क्या है। Let's take the example of the tiger. देखो यहाँ पे बताए टाइगर का हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। अ टाइगर है स्ट्राइप्स, स्ट्राइप्स मतलब वो धारी नहीं रहती है टाइगर के ऊपर, उसको स्ट्राइप्स बोलते हैं। A tiger lies in wait for its prey among a tall grass, मतलब टाइगर लाइज मतलब वो ले-, ऐसे लेटा झुका रहता है, प्रे मतलब शिकार, वो अपने शिकार के लिए लंबी लंबी घास में इसे छिपा रहता है। Its prey can not see it in the grass, prey मतलब बताया आपको शिकार जो रहता है, तो उसका शिकार उसे नहीं देख पाता है घास में बिकॉज ऑफ द स्ट्राइप्स। इसके ऊपर देखो ये नहीं स्ट्राइप्स रहते हैं, इसकी वजह से इसका शिकार नहीं देख पाता है इसको। देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है, देखो यहाँ पे टाइगर देखो छिपा हुआ है, ये देखो अभी शिकार के लिए निकला है, ठीक है। देखो स्ट्राइप्स है इसके ऊपर।
There are animals like the deer, the nilgai and the bison in grassland. ये सब एनिमल्स है, देखो ये सब जानवर है। डियर मतलब हिरन, आपको नीलगाय मालूम होगा, बेसन, ये सब अलग अलग एनिमल जो जंगल में रहते हैं। When the tiger is hungry, hungry मतलब भूखा, जब टाइगर भूखा रहता है it can feed on them, मतलब वो उस, उसको खा सकता है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे टाइगर ये शिकार कर रहा है इसका हिरन का, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देख रहा है, यहाँ पे शिकार, तो ये, ये सब खाता है। For tiger there also need to be a water hole nearby which never dries up even in summer. मतलब टाइगर के लिए ये वाटर होल मतलब पानी का जो नहीं खड्डा रहता है उसको बोलते हैं, और ड्राइज अप मतलब सूखा पड़ना। तो ये टाइगर के लिए एक कोई पानी का एक खड्डा रहता है जो गर्मी में भी नहीं सूखता है, उसमें पानी रहता है तो ही वो जिंदा रह पाएगा ना। अगर पानी नहीं रहेगा, सिर्फ वो खाना भी उसको मिलेगा तो नहीं रह सकते, पानी भी चाहिए ना। There must also be dense vegetation, tall grasses और caves in the hills और mountains in the area so that the tiger can find shelter. मतलब जहाँ टाइगर रहता है वहाँ पे डेंस मतलब घना, वेजिटेशन मतलब घास फूस जहाँ पे रहती है, केव्स मतलब गुफा, माउंटेन्स मतलब पहाड़, ये सब। तो क्या बोलते हैं वहाँ पे घनी घास, लंबी घास और गुफा भी रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो घनी घास ये सब नहीं रहेगा तो टाइगर कैसे देखो यहाँ पे छिप के जैसे शिकार कर पा रहा है वो नहीं कर पाएगा ना शिकार, एनिमल लोग देख लेंगे भाग जाएँगे। और पानी भी रहना चाहिए, देखो पानी पीने के लिए उसको चाहिए, और एक गुफा रहनी चाहिए जिसमें वो रह सके, नहीं तो रात के टाइम कैसे बाहर टाइगर नहीं, उनको रहने के लिए, रहने के लिए भी कुछ चाहिए ना इसके लिए, ठीक है। A tiger inhabits an area where all these things are available. मतलब टाइगर इनहेबिट मतलब रहना, रहने को बोलते हैं। मतलब टाइगर कहाँ पे रहता है, जहाँ पे ये सब चीज़ें उसको मिलती है, गुफा, ये लंबी घास और पानी पीने के लिए पानी, और ये सब जानवर जो खाता है। देखो टाइगर, ये डियर, ये सब जानवर। अभी देखो जहाँ पे जानवर नहीं रहेंगे तो फिर वैसे वहाँ वो नहीं रह पाएगा ना, वहाँ पे इंसान वाले एरिया में तो नहीं रहेगा, क्योंकि इंसान लोग को तो खा नहीं पाएगा, ठीक है। अभी आगे देखते हैं, can you tell from where do we get silk. मतलब हमें सिल्क कहाँ से मिलता है, रेशम जिसको बोलते हैं वो, वो कहाँ से मिलता है हमको? सिल्क वॉर्म। सिल्क वॉर्म एक कीड़ा, एक कीड़ा है जो ये बनाता है सिल्क, वहाँ से मिलता है। How are trees useful for monkeys, मतलब बंदर के लिए कैसे म-, जो ये पेड़ है वो काम आता है। बंदर के लिए कैसे काम आता है? बंदर पेड़ पे रहते हैं और उसी पे वो खाते हैं, और जिससे उनको किसी से खतरा नहीं रहता है। अभी टाइगर आ गया तो पेड़ पे चढ़ जाते हैं, या कोई भी शिकारी आ गया तो पेड़ पे चढ़ जाते हैं और पेड़ पे ही रहते हैं। How are trees useful for birds, मतलब चिड़ियों के लिए जो पेड़ है वो कैसे काम, काम है उन लोगों का काम आता है। तो कैसे बर्ड्स जो है वो अपना वहाँ पे घोंसला बनाते हैं, वहाँ पे रहते हैं, वहाँ से वो शिकारी से भी बचे रहते हैं ज़्यादातर, जैसे कि कोई टाइगर रहे या लायन रहे या कोई भी छोटा मोटा शिकारी रहे, उससे बचे रहते हैं वो। What happens if termites make a tree hollow, टर्माइट मतलब दीमक, हॉलो मतलब खोखला, मतलब अगर एक जो ये दीमक रहता है वो पेड़ को खोखला बना दे तो क्या होएगा, तो वो पेड़ गिर सकता है, ठीक है। We keep animals in order to satisfy some of our needs, मतलब हम जानवर को रखते हैं अपने कुछ ज़रूरत पूरी करने के लिए। सेटिस्फाई मतलब जो ज़रूरत पूरी करना। They become dear to us, dear मतलब प्यारे, वो हमारे प्यारे, देखो यहाँ पे प्यारे, यहाँ पे लिख दो, वो हमारे प्यारे बन जाते हैं। वो look after they, we look after them well, मतलब हम उनकी अच्छे से देखभाल करते हैं, वेल मतलब अच्छे से। वी फीड देम, फीड मतलब खिलाना, हम उन्हें खिलाते हैं। We take them to a vet if they fall ill, vet मतलब जो एनिमल्स के डॉक्टर रहते हैं, तो हाँ, इल मतलब बीमार, मतलब वो लोग जब बीमार होते हैं हम उन्हें एनिमल के डॉक्टर के पास, जानवर के डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। These animals to return और अफेक्शन, मतलब जो हम उनकी देखभाल करते हैं, अफेक्शन मतलब देखभाल करना, तो वो भी हमें रिटर्न में देते हैं कुछ, जैसे कि डॉग हो गया, वो हमारे घर की देखभाल करता है, और, और गाय हो गई, वो हमें दूध देती है। वैसे वी देखो यहाँ पे we get milk, eat eggs and several other things from animals, मतलब हमें दूध, गोश्त और अंडा मिलता है जानवर से, ठीक है। Some animals are useful for carrying burdens, burdens मतलब बोझ, मतलब कुछ जानवर बोझ ढोने के काम में आते हैं। और ड्राइंग कार्ड्स मतलब ये जो बैलगाड़ी ये सब नहीं खींचते हैं, उसका मतलब ये कि वो सब गाड़ी खींचने में भी काम आते हैं। डोमेस्टिक एनिमल्स मतलब पालतू जानवर are also use to help with the heavy farm work in the fields, मतलब जो पालतू जानवर है, ये फार्म मतलब खेत होता है, फील्ड मतलब मैदान, तो जो पालतू जानवर होते हैं वो हमारे काम आते हैं खेत में काम करने में, जैसे वो खेत जोतते हैं वो सब। डॉग्स गार्ड्स और हाउसेज, मतलब डॉग मतलब होता है कुत्ता, गार्ड मतलब रखवाली करना, तो जो कुत्ता है वो हमारे घर की रखवाली करता है, ठीक है। Sheep give us wool, sheep give us wool मतलब कि जो शीप रहती है वो हमें वूल देती है, ये तो हमें पता है, जो हमारे वूल, शीप के वूल से, शीप के वूल से हमारा स्वेटर ये सब भी बनता है, ठीक है। Do you know even the excreta of domestic animals is of use to human beings, मतलब एक्सक्रीटा मतलब वेस्ट जो रहता है एनिमल्स का, जैसे कि गोबर हो गया गाय या भैंस का, वो भी यूज में आता है ना। तो यहाँ पे वही बताया कि डोमेस्टिक जो पालतू जानवर रहते हैं वो हमारे बहुत ही, पालतू जानवर का जो भी वेस्ट रहता है, जो गोबर ये सब, वो हमारे बहुत काम का रहता है। The, the dung of cattle is made into dung cake, मतलब डंग मतलब क्या होता है, गोबर होता है, कैटल मतलब गाय बैल ये सबको कैटल बोलते हैं। डंग केक मतलब नहीं, गो, जो गोबर का वो बनता है ना, हमने गांव में देखा होगा, जो हम जला के खाना पकाते हैं उसको बोलते हैं, देखो ऐसे ही कुछ दिखता है।
तो मतलब जो गोबर रहता है गाय या भैंस का, उससे हम लोग ये बनाते हैं, डंग केक बनाते हैं। They are combustible, combustible मतलब जलने वाला, मतलब वो जल सकते हैं। They are use in some places as fuel, मतलब फ्यूल मतलब ईंधन, मतलब कुछ जगह पे वो ऐसे ईंधन के लिए यूज किया जाता है। अगर देखो गाँव में आप देखे होगे खाना पकाने के लिए इसको जला के यूज करते हैं। When they burn they give out smoke, मतलब जब वो जलते हैं तो वो स्मोक मतलब धुआँ, धुआँ उनके अंदर से निकलता है, ठीक है। A combustible gas called gobar is also obtained from the cattle dung. मतलब एक कंबस्टिबल गैस है जो जलने वाली गैस है जिसको गोबर गैस बोलते हैं। ये गोबर गैस आप नहीं देखोगे, बहुत कम रहता है ये आजकल। तो ये गोबर गैस है वो भी जो गाय भैंस ये सब के गोबर से ही बनती है। That too is used as a fuel, वो भी एक ईंधन के जैसे यूज होती है। फ्यूल मतलब ईंधन। इट बर्न्स विदाउट स्मोक, जो गैस है ना गोबर गैस, उसमें से धुआँ नहीं निकलता, बिना धुएँ के वो जलती है। Cattle dung is use for plastering mud houses. Cattle dung जो है ना उसको, उसको ये गोबर जो गाय भैंस का गोबर उसको बोलते हैं। तो प्लास्टरिंग मतलब होता है कि कवर करना, जैसे, अ, प्लास्टर करते हैं ना घर को, वो बोलते हैं। मड मतलब कीचड़, मतलब जो मिट्टी के घर रहते हैं ना उसको कवर करने के लिए ये गोबर यूज होता है। पहले यूज होता था, अभी तो नहीं यूज होता। अभी गांव कहीं कहीं गांव में आपको दिखेगा। Manures made from cattle dung and sheep pellets are good for plants. Manure मतलब खाद और पैलेट्स मतलब वेस्ट, मतलब, अ, ये जो बकरी या शीप ये सब की जो नहीं जो वेस्ट रहता है, जो सब टॉयलेट करते हैं वो सब, उससे क्या बनता है, खाद बनती है जो प्लांट्स के लिए बहुत अच्छी रहती है। Farmers use them for growing crops. Farmer मतलब किसान, तो किसान ये सबको यूज करते हैं पेड़ पौधों को उगाने के लिए, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ फोटोज में दिखाया है। ये देखो, ये घोड़ा काम आ रहा है इंसान के, जैसे इनका सामान ढो रहा है। और देखो ये कुत्ते लोग भी साथ में है, बकरी भी है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दूध, यहाँ पे देखो दूध है, तो इसमें दूध है, जैसे गाय दूध देती है हमें। और देखो ये कुत्ता घर की रखवाली कर रहा है। देखो बच्चे लोग बिल्ली से खेल रहे हैं। अभी आगे देखते हैं, अभी क्या है, just as we need animals, मतलब हमें जैसे एनिमल्स की ज़रूरत है, वी नीड प्लांट्स, वैसे हमें पेड़ की भी ज़रूरत है। Plants too, plants give us food grains, मतलब जो पेड़ है वो हमें अनाज ये सब देते हैं। वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, सब्जी और फल भी देते हैं। We love flowers too, flowers मतलब जो फूल रहते हैं, हमें फूल भी अच्छे लगते हैं। We use them for many different purpose, purpose मतलब काम, मतलब हम जो ये सब है इसको अलग-अलग काम के लिए यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। We get flowers from plants, मतलब हमें फूल पेड़ से मिलता है। We also get cotton wool from plants to make cotton clothes मतलब हमें कॉटन वूल जो मिलता है, वो पेड़ से मिलता है, जिससे हम लोग कपड़ा कॉटन का कपड़ा बनाते हैं। We grow plants that are useful to us मतलब हम पेड़ उगाते हैं जो हमारे काम आता है, वैसे हम पेड़ उगाते हैं मेथोडिकली मतलब एक तरीके से जो काम हमारे काम आता है, उसको हम पेड़ उगाते हैं। वी सो सीड्स सो मतलब बोना बीज। तो हम बीज बोते हैं we make sure that they get water मतलब हम उन्हें एक मतलब बराबर पानी देते हैं, जैसे उनकी ज़रूरत हो पेड़ की। We give manure when necessary manure मतलब खाद। तो हम उन्हें, उनको खाद देते हैं, खाद जो रहती है जब भी जब ज़रूरत पड़ती है तब हम खाद देते हैं। We spray pesticides if they are attacked by insects pesticide मतलब कीटनाशक दवा नहीं रहती जिससे कीड़े मरते हैं। देखो यहाँ इंसेक्ट मतलब कीड़ा। तो हमें, हम वो जो कीटनाशक दवा रहती है पेस्टिसाइड वो हम डालते हैं पौधों पे ताकि कीड़े उस पर अटैक ना, उसको खाए नहीं। Plants to give to us abundantly मतलब ज़रूरत से ज़्यादा भी प्लांट भी जो पेड़ भी हमें ज़रूरत से ज़्यादा फ़ायदा देते हैं। दे सेटिस्फाई और नीड्स मतलब हमारी ज़रूरत ज़रूरत पूरी करते हैं। नीड मतलब ज़रूरत सेटिस्फाई मतलब पूरी करना, हमारी ज़रूरत पूरी करते हैं। Other living things also get their food from the environment मतलब और भी जो LIVING THINGS मतलब जानवर, जो इंसान, ये सब LIVING THINGS में आते हैं, उनकी भी ज़रूरत आजू बाजू से ही पूरी होती है। जो ये खाना ये सब मिलता है, वो आजू बाजू से ही मिलता है। For example chameleon eat insect when they are hungry chameleon मतलब गिरगिट। गिरगिट आप सुने होगे ना, उसको कमीलियन बोलते हैं। तो गिरगिट कीड़ा खाता है जब वो भूखा रहता है, हंग्री मतलब भूखा। Some snakes eat mice and frogs snake मतलब सांप, माइज मतलब चूहा, फ्रॉग मतलब मेंढक। तो कुछ सांप, चूहे और मेंढक खाते हैं। Tigers eat deer tiger deer मतलब हिरन। तो टाइगर हिरन को खाता है, हमें पता है। Goats and sheep eat leaves of plants मतलब बकरी और ये जो शीप है वो क्या खाते हैं, ये जो पेड़ की पत्तियाँ हैं। कैटल ईट ग्रास, कैटल मतलब गाय भैंस जिसको कैटल बोलते हैं, वो लोग क्या खाते हैं, ग्रास मतलब घास खाते हैं। अभी क्या न्यू टर्म एर्बोरियल। एर्बोरियल क्या होता है देखते हैं, अभी यहाँ पे लिखा है the word which comes from Latin word arbor, मतलब एक लैटिन वर्ड है, लैटिन वर्ड है जिसमें arbor which means tree, arbor है ना ये एर्बोर, इसका मतलब होता है पेड़। Arboreals means living in trees. तो एर्बोरियल का मतलब क्या हुआ कि पेड़ पौधों में रहना। देखो यहाँ पे एर्बोरियल के कुछ दिए हुए हैं एनिमल, ये जानवर है, देखो ये एर्बोरियल जानवर है, गिलेरी एर्बोरियल जानवर, ये सब देखो जो पेड़ पौधों में रहते हैं उसको एर्बोरियल जानवर बोलते हैं।
Animals like monkeys and squirrels lives on tree. Monkey मतलब बंदर, स्क्विरल मतलब गिलहरी। तो जानवर जैसे कि बंदर और गिलहरी, गिलहरी ये सब पेड़ पे रहते हैं। It give it gives them certain advantage advantage मतलब ये एडवांटेज मतलब फ़ायदा, मतलब जो पेड़ पे रहने से उनको बहुत फ़ायदे मिलते हैं। Being at a height they are better able to defend themselves from their enemies. मतलब वो बहुत ऊंचाई पे, बीइंग एट अ हाइट मतलब ऊंचाई पे, डिफेंड मतलब अपनी हिफाजत करना, एनिमीज मतलब दुश्मन, मतलब वो बहुत ऊंचाई पे रहते हैं तो उससे क्या वो अपने दुश्मन से जो भी शिकारी रहता है उससे अपनी हिफाजत कर सकते हैं, क्योंकि वो पेड़ पे नहीं चढ़ पाते हैं ना, कई सारे ऐसे जानवर रहते हैं तो उससे वो बच के रहते हैं। Besides they can eat fruits of the trees to satisfy their hunger. Fruits मतलब फल, सेटिस्फाई मतलब शांत करना। तो मतलब वो लोग अगर जब भूख लगती है तो ये फ्रूट जो फल है, जो फल है वो खा के अपनी भूख मिटा सकते हैं। Such animals are said to be arboreal, arboreal मतलब ऐसे जानवर को एर्बोरियल बोलते हैं जो पेड़ पे रहते हैं, पेड़ से खाते हैं और पेड़ पे रह के अपनी हिफाजत करते हैं। Unknowingly they help the tree whose support they live. मतलब अननोइंगली मतलब बिना जाने, सपोर्ट मतलब सहारे, मतलब वो बिना जाने जो उस पेड़ पे रहते हैं वो पेड़ की भी वो मदद करते हैं, ठीक है। खाली पेड़ उनकी मदद नहीं करता है रहने के लिए जैसे वो उस पे रहते हैं, लेकिन वो भी पेड़ की मदद करते हैं। As they move around here and there, here and there मतलब इधर उधर, इन द सराउंडिंग मतलब जैसे उधर उधर घूमते हैं तो उससे क्या होता है, they spread the seeds of the fruits they have eaten. Spread मतलब फैलाना, तो जो वो खाते हैं फल उसके बीज वो इधर उधर फेंक देते हैं। थ्रू देयर ड्रॉपिंग्स मतलब गिराना, जैसे वो गिराते हैं तो इधर उधर गिरा देते हैं। Because of this new trees grow in different places, मतलब इसकी वजह से न्यू ट्रीज अलग अलग जगह पे वापस पेड़ उगते हैं। कैसे वो लोग खा के जब फेंक देते हैं बीज, तो जहाँ पे बीज गिरता है वहाँ पे फिर जब बारिश होती है पानी मिलता है तो फिर वहाँ से एक नया पेड़ उगता है। Some types some types of birds too find trees useful for building their nest. मतलब कुछ टाइप के जो बर्ड्स है, जो चिड़िया है, वो अपने जो घर है, घोंसला है, वो पेड़ पे बनाते हैं। देखो यहाँ पे वो पेड़ पे अपना घोंसला बनाते हैं। देखो हमें यहाँ पे पिक्चर में गिलहरी दिख रही है, देखो ये शायद कुछ खा रही है, खा के फेंकेगी तो जब ज़मीन पे गिरेगा वहाँ से नया पेड़ उगेगा, ठीक है। तो ये आज का हमारा लेक्चर कंप्लीट हो गया है। इसमें मैंने आधा चैप्टर एक्सप्लेन किया है क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो अगले पार्ट में मैं नेक्स्ट का जो बाकी चैप्टर है यहाँ से वो मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तब तक के लिए आप पूरा रिवाइज कर लो, ठीक है।